आईरुवेद में शतावरी के कई फायदे बताए गए हैं इसका प्रियोग विशेज जड़िबूटी के रूप में भी किया जाता है शतावरी एक औुषद्यपॉधि की प्रजाती है जिसे आईरुवेद चिकितसा पधती में कई समय से प्रियोग किया जा रहा है शतावरी का प्रियोग आपके शरीर में होने वाले उन सभी समस्याओं को दूर करता है जो आपकी किड्नी के लिए हानिकारख हो सकती है इसलिए यह कहा जा सकता है कि शतावरी किड्नी को स्वस्त रखने का सबसे अच्छा उप्शन है स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में हम अपने चैनल के माध्यम से आपको हमेशा किड्नी के बारे में कई महत्पून जानकारी लेते हैं जिसमें हम किड्नी खराबी, उसके लक्षन, किड्नी खराबी से बचाव और उसके आहर के बारे में भी आपको बताते हैं आज हम आप से किड्नी को स्वस्त रखने के लिए शतावरी के कुछ फायदों के बारे में बात करेंगे लेकिन इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें, इससे आप हमारे चैनल से जुड़े रहेंगे, साथ ही आपको हमारे द्वारा दी जाने वाली सभी जानकारी आसानी से मिल पाएगी तो चलिए बढ़ते हैं अपने आज के विश्य के दरफ और जानते हैं शतावरी के बारे में कुछ खास बाते शतावरी का प्रयोग एक और्षदी के रूप में किया जाता है, जो अपने गुणों के कारण पूरी दुनिया भर में लोग प्रयमान गया है कुछ लोग इसे सबजी के रूप में भी उप्योग करते हैं, इसमें पाये जाने वाले पोशक तत्व काफी लाबदायक होते हैं जो आपके शरीर में होने वाली कई दिक्कतों को दूर करने में मदद करते हैं चलिए जानते हैं शतावरी के कुछ फायदों के बारे में और जानते हैं कि यह आपकी किड्नी के लिए कैसे फायदे मनसाबित होती है शतावरी का पहला फायदा है कि यह आपको डाइबटीस के खत्रे से दूर रखता है जिन लोगों को diabetes की दिक्कत है उनके लिए शतावरी बहुत ही प्रभावी माना गया है शतावरी में मौझूद vitamin B6 आपके blood में sugar की मात्रा को control करता है शतावरी में antioxidant और anti-inflammatory गुण पाये जाते हैं जिसका 7 आपके शरीर में insulin को बनाने में मदद करता है जिससे आपके शरीर में sugar का इस्तर समान्य बना रहता है और आप diabetes जैसी समस्या का शिकार नहीं होते जब आपके शरीर में sugar का इस्तर बढ़े जाता है तो इससे आपकी kidney की काम में रुकावट आ जाती है और जब आपकी kidney ऐसे blood को चानती है तो kidney खराब होने लगती है जिसका स्वस्त रहना बहुत जरूरी है शर्तावरी आपके हिट्द्य के स्वास्ते के लिए एक बहतर विकल्प हो सकता है इसमें vitamin B और घुलंचील fiber सही मातरा में होता है जो आपके शरीर में खराब केलिस्ट्रॉल को कम करने में मदद करते हैं जिससे आप RTL obstruction यानि की धमनियों के अवरोद, heart attack और heart stroke की समस्या से दूर रहते हैं इसका अगला पायदा है यह आपकी bones को मजबूत बनाने में मदद करता है शतावरी में सही मातरा में calcium पाया जाता है जिसका 7 आपकी हड्यों को मजबूत बनाने में मदद करता है शतावरी में vitamin K भी सही मातरा में होता है जो हड्यों को तूटने से बचाता है आपकी जानकारी के लिए बता दें किड्नी का काम हड्डियों को मजबूत बनाने का होता है इसलिए स्टावरी का सेवन आपकी किड्नी के काम में मदद करता है अगर आप स्टावरी का सेवन करते हैं तो इससे आपको यूरीन से सम्मंदित समस्या नहीं होती इसका सेवन आपकी किड्नी को धंग से डिटॉक्स करता है और साथ ही है आपके शरीर में जमा टॉक्सेंस को यूरीन के माध्यम से शरीर से बाहर निकाल देता है साथ यह यूरीन की सही मात्रा रिलीज करने में भी मदद करता है जिससे आप यूरीन इन्फेक्शन की समस्या से दूर रहते हैं और आपके इन्फेक्शन की दिक्कत से भी दूर रहते हैं जिनें अपना वजन प्राकर्तिक रोग से कम करना है तो उन्हें शतावरी का प्रयोग करना चाहिए। शतावरी के सभी फायदों में से एक फायदा यह भी है कि यह आपके वजन को कम करने में मदद करता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि शतावरी में फाइबर भरपूर मात्रा में पाया जाता है और इसका सेवन आपके पाचंतंत्र को ठीक रखता है इसलिए लंबे समय तक भूक नहीं लगती और आप अनवशक आहर के सेवन की वजह से मुटापे का शिकार नहीं होते कई बार ऐसा होता है कि अधिक काम के कारण या किसी तनाव के कारण दिमाग से कई चीज़े निकल जाती है या आप बातों को भूलने लगते हैं अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो आप अपने जीवन में शतावरी को शामिल करें इसका सेवन आपके दिमाग को एक्टिव रखता है और साथ ही आपको भूलने जैसी समस्या से भी चुटकारा दिलाता है अगर आप अपने जीवन में शतावरी को शामिल करते हैं तो इससे आप कैंसर जैसी गंबीर बीमारी से भी वचे रहते हैं शतावरी में सही मातरा में फॉलेट पाये जाता है जिसका सेवन आपके शरीर में कैंसर की कोशिकाओ को बढ़ने नहीं देता और आप ऐसी गंबीर बीमारी से भी दूर रहते हैं शतावरी का एक प्रमुक फायदा किड्नी स्टोन को दूर करने के लिए भी होता है इसके सेवन से यूरीन की सही मातरा रिलीज होती है जो आपको यूरीन इंफेक्शन की दिक्कत से भी दूर रखती है साथी शतावरी में पाये जाने वाले पोशक तत्व किड्नी के स्टोन को तोड़ कर यूरीन के माध्यूं पर शरीर से भाहर करते हैं शतावरी के सेवन से आप किड्नी स्टोन और किड्नी इंफेक्शन दोनों समस्याओं से बचे रहते हैं तो यह थे शतावरी के कुछ फायदे, शतावरी के कुछ नुक्सान भी हैं, तो चलिए आप अब आपको इन के नुक्सानों के बारे में बरताते हैं. इसका सेवन केवल किड़नी में स्टोन वाले मरीजों के लिए ठीक होता है लेकिन जिन्हें किड़नी में और कोई दिक्कत है उन्हें इसका सेवन नहीं करना चाहिए कुछ लोगों को शतावरी का सेवन करने से एलर्जी भी हो सकती है अगर ऐसी कोई भी दिक्कत हो तो इसका सेवन बिलकुल भी ना करें इसके सेवन से कुछ लोगों को सांस लेने में भी दिक्कत हो सकती है साथी तवचा और आखों में खुजली जैसे समस्या का सामना भी करना पड़ सकता है इसका सेवन करने से कुछ लोगों का ब्लड प्रेशर अधिक हो सकता है इसलिए जिने ब्लड प्रेशर की समस्या है उन्हें भी इसका सेवन नहीं करना चाहिए तो ये थे सतावरी के नुकसान, ध्यान रहे कि किड्नी के मरीजों को इसका सेवन बिल्कुल नहीं करना है यह उनके लिए हानिका रख हो सकता है आप अपनी किड्नी को स्वस्त रखने के लिए अपने जीवन में योग और आयरुविद को शामिल कर सकते हैं जिन लोगों को किड्नी में किसी भी प्रकार की समस्या है वे अपने जीवन में अयरुदिक उप्चार को शामिल कर सकते हैं अगर आप किड्नी की समस्या से परिशान है तो इसके लिए आप कर्मयरदा से समपर कर सकते हैं कर्मयरदा अपचार केंद्र में आपको किड्नी से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मिलता है करमयवदा का उप्चार पूरी तरह प्राकर्तिक है जिसका कोई भी दुश्प्रभाव नहीं होता यहां आपको सफल इलाज के साथ साथ बहतर आहार की जानकारी भी दी जाती है जो आपके स्वास्ते के लिए लाबदायक होती है अगर आप डायलेसिस और किड्नी ट्रांस्प्लांट जैसे समस्या से दूर रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप करमयवदा उप्चार के इंद्र से संपर्ख कर सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करना और शेयर करना ना भूले साथ ही आप अपने विचार और सुझाओ हमें कमेंट के मादियम से दे सकते हैं अगर आप किड्नी की किसी भी समस्या से परिशान है तो आप हमें वट्सप के मादियम से संपर्ख कर सकते हैं हमारा नमबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है तो आज के लिए बस इतना ही अब मैं आप से विदा लेता हूँ और मैं फिर मिलूँगा एक नए विश्य के साथ तब तक के लिए नमस्कार क्या नाम है पेशनिका? जाम खुलूर कहां से आते हैं पेशन्ट? मनिपूर से मनिपूर मैं कहां से? मनिपूर मैं चुछादपूर जब आय थी इको क्या क्या ब्रॉब्ल्म शोडी थी? प्रॉब्लम है चाहिता मोच उसे डियलिस कितनी मारी करा रहते जब आयते? तो तामस इन वीक तो तामस इन वीक अभी कितनी मारी करा रहा है? अभी तो वन से बीक है पारर half टेकिंगे भी स्वेलिब डिशने से गीजुटन झाया है। दुनिए पहले ही स्वेलिंग भी स्वेलिंग हुँडनी यूरिन यूरिय्म पी अचरे से लूगिया है। गैसरें तुनिए बेतर लिए। पिशेंट का डालेसिज अर्लियर इट वस बाउट ट्वाइज अवीक और राइट नाव दे डालेसिस फ्रिक्वेंसी अज बिदूस्ट तो वन्सवी और इन्होंने पूरा पर्रेज वेगारा जो बजाया था वो पूरा फॉलो किया और गाइडलाइन्स फॉलो करी मेडिसीन स्लीप रॉपर और रिजल्ट्स इनके सामने ही है सब चीज़ों को